मोर मयारुक देश के रहवैया हो, जोहार। आज 26 जुलाई हे अउ आज के दिन बड़ महत्तम के हे। आज कारगिल विजय दिवस हे। 21 बछर पाछू आजे के दिन कारगिल के युद्ध म हमर सेना ह भारत के जीत के झंडा फहराए रहिस। संगवारी हो, कारगिल के युद्ध जेन परिस्थिति म होए रहिस, ओला भारत कभू नहीं भुला सके। पाकिस्तान ह बड़का ले बड़का इरादा पोस के भारत के भुइयां हथियाए अउ अपन इहां चलत अंदरूनी कलह ले धियान भटकाए ल लेके दुस्साहस करे रहिस। भारत तब पाकिस्तान ले बने संबंध खातिर उदिम करत रहिस। फिर कहे जाथे ना, बयरू अकारण सब काहू सो, जो कर हित अनहित ताहू सो। माने दुष्ट के स्वभावे होथे हर कोनो ले बिना कारण बैर लेना। ऐसे स्वभाव के लोगन जेन हित करथे ओखरो घलो नुकसान करे के सोचथे। इही पाए के भारत के मितानी के जवाब म पाकिस्तान कोती ले पीठ म छुरा भोंके के प्रयास होए रहिस। फिर ओखर बाद भारत के वीर सेना ह जेन पराक्रम देखाइस, भारत ह अपन जेन ताकत देखाइस, ओला जम्मो दुनिया देखिस। आप मन कल्पना कर सकत हव, ऊंच पहाड़ म बैठे दुश्मन अउ नीचे ले लड़त हमर सेना, हमर वीर जवान। फिर जीत पहाड़ के ऊंचाई के नहीं, भारत की सेना के ऊंचा हौसला और सच्चा वीरता के होइस। संगवारी हो, वो बखत मोला घलो कारगिल जाए के अउ हमर जवान मन के वीरता के दर्शन के सुभाग मिलिस। वो दिन मोर जिंदगी के सबले अनमोल पल म ले एक हे। मैं देखत हौं कि आज देश भर म मनखे मन कारगिल विजय ला सुरता करत हें। सोशल मीडिया म एक हैशटैग करेज इन कारगिल के संग लोगन अपन वीर मन ला नमन करत हें। जेन वीर गति पाइन उनला श्रद्धांजलि देवत हें। मैं आज जम्मो देशवासी मन कोती ले हमर ये वीर जवान के संगे संग उनखर वीर महतारी मन ला घलो नमन करत हौं, जेन मन मां भारती के सच्चा सपूत मन ला जन्म देन। मोर देश के नौजवान मन ले आग्रह है कि आज दिन भर कारगिल विजय ले जुड़े हमर जांबाज मन के कहानी, वीर महतारी मन के त्याग के बारे में एक दूसरा ला बतावें, साझा करें।
मैं संगवारी हो आप मन ले आग्रह करत हौं, आज एक वेबसाइट है W W W dot gallantry awards dot G O V dot in. आप मन एला खचित देखव। उहाँ आप मन ला हमर वीर पराक्रमी योद्धा मन के बारे म, उनखर पराक्रम के बारे म बहुत अकन जानकारी मिलही। और वो जानकारी जब आप मन अपन संगवारी मन संग चर्चा करहू, उनखर खातिर घलो प्रेरणा के कारण बनही। आप मन खचित ये वेबसाइट ला देखव और मैं तो बोलहूं बार बार देखव। संगवारी हो, कारगिल युद्ध के बखत अटल जी मन लाल किला ले जेन कहे रहिन, वो आज घलो हम जम्मो मन बर बड़ प्रासंगिक हे। अटल जी ह तब देश ला गांधी जी के एक मंत्र के सुरता देवाए रहिन। महात्मा गांधी के मंत्र रहिस कि यदि कोनो ला कभू कोनो दुविधा हे त ओला का करना है, का नहीं करना है, त ओला भारत के सबले गरीब और असहाय मनखे के बारे में सोचना चाहिए। ओला ये सोचना चाहिए कि जेन वो करे ला जात हे, ओखर ले वो मनखे के भलाई होही धन नहीं होही। गांधी जी के ये विचार ले आघू बढ़ के अटल जी मन कहे रहिन कि कारगिल युद्ध ह हमन ला एक दूसरा मंत्र दे हे। ये मंत्र रहिस कि कोनो महत्वपूर्ण निर्णय ले के पहली हमन ये सोचन कि का ये हमर कदम वो सैनिक के सम्मान के अनुरूप है जेन वो दुर्गम पहाड़ी में अपन प्राण के आहुति दे रहिस। आवो अटल जी के आवाजे में उनखर ये भावना ला हम सुनन, समझन और बखत के मांग है कि ओला स्वीकार करन।
हम सभी को याद है कि गांधी जी ने हमें एक मंत्र दिया था। उन्होंने कहा था कि यदि कोई दुविधा हो तुम्हें क्या करना है।
हम जम्मो मन ला सुरता है कि गांधी जी हा हमन ला एक मंत्र दे रहिन। उन मन कहे रहिन कि यदि कोनो दुविधा हो कि तुमन ला का करना है, त तुमन भारत के सबले असहाय मनखे के बारे में सोचा और स्वयं ले पूछो कि का तुम जेन करे ला जाथव ओखर ले वो मनखे के भलाई होही। कारगिल हा हमन ला दूसर मंत्र दे है। कोनो महत्वपूर्ण निर्णय ले के पहली हम ये सोचन कि का हमर ये कदम वो सैनिक के सम्मान के अनुरूप है जेन वो दुर्गम पहाड़ी में अपन प्राण के आहुति दे दीस।
संगवारी हो, युद्ध के परिस्थिति में हम जेन बात करथन, ओखर सीमा ऊपर डटे सैनिक के मनोबल, ओखर परिवार के मनोबल ऊपर बड़ गहिर असर पड़थे।
ये बात हमन ला कभू नहीं भूलना चाहिए। और यही पाए के हमर आचार, हमर व्यवहार, हमर वाणी, हमर बयान, हमर मर्यादा, हमर लक्ष्य जम्मो ला कसौटी ऊपर खचित रखना चाहिए कि हम जेन करत हन, कहत हन, ओखर ले सैनिक मन के मनोबल बाढ़े, उनखर सम्मान बाढ़े। राष्ट्र सर्वोपरि के मंत्र खातिर एकता के सूत्र में बंधाए देशवासी हमर सैनिक मन के ताकत कईयों हजार गुना बढ़ा देथे। हमर यहाँ तो कहे गे है ना, संघे शक्ति कलौ युगे। कभू कभू हम ये बात ल बिना समझे सोशल मीडिया में ऐसे जिनिस ल बढ़ावा दे देथन जेन हमर देश ल बड़ नुकसान करथे। कभू कभू जिज्ञासा म आगू बढ़ावत रहिथन, जानथन गलत है ये, करत रहिथन। आजकल युद्ध खाली सीमा ऊपर नहीं लड़े जाए, देश में घलो कईयो मोर्चा ऊपर एक सगरा लड़े जाथे और हर देशवासी ल ओमे अपन भूमिका तय करना होथे। हमन ल घलो अपन भूमिका देश के सीमा ऊपर दुर्गम परिस्थिति में लड़त सैनिक मन के सुरता करत तय करना होही। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, पाछू कुछ महीना ले जम्मो देश एकजुट होके जिन रकम ले कोरोना ले मुकाबला करे हे, वो हर अनेक आशंका ला गलत सिद्ध करे हे। आज हमर देश में रिकवरी रेट आने देश के मुकाबला बेहतर है। संगे संग हमर देश में कोरोना ले मृत्यु दर घलो दुनिया के ज्यादातर देश ले बहुत कम है। निश्चित रूप ले एको मनखे ल खोना दुखद है, फिर भारत अपन लाखों देशवासी मन के जिंदगी बचाए में सफल घलो रहे है। फिर संगवारी हो, कोरोना के खतरा टले नहीं है, कईयों ठिया मा ये तेजी ले फैलत है। हमन ला बहुते ज्यादा सतर्क रहे के जरूरत है। हमन ला ये ध्यान रखना है कि कोरोना अब घलो ओतकेच घातक है जतका शुरू में रहिस। इही पाए के हमन ला पूरा सावधानी बरतना है। चेहरा ऊपर मास्क लगाना या गमछा के उपयोग करना, दू गज के दूरी, सरलग हाथ धोना, कोनो मेर नहीं थूकना, साफ सफाई के पूरा ध्यान रखना, यही हमर हथियार है जेन हमन ला कोरोना ले बचा सकत है। कभू कभू हमन ला मास्क ले असुविधा होथे और मन करथे कि चेहरा ले मास्क हटा दन। गोठ बात करना शुरू करथन, जब मास्क के ज्यादा जरूरत होथे ओही बखत मास्क हटा देथन।
ऐसे बखत मैं आप मन ले आग्रह करहूं, जब आप मन ला मास्क के कारण असुविधा होथे, मन करथे कि उतार देना है, तब पल भर खातिर वो डॉक्टर मन के स्मरण कराओ, वो नर्स मन के स्मरण कराओ, हमर वो कोरोना वॉरियर्स मन के स्मरण कराओ। आप मन देखो, वो मास्क पहिर के घंटों सरलग हम जम्मो मन के जिंदगी बचाए खातिर जुटे हैं। आठ आठ दस दस घंटा तक मास्क पहिरे रहिथे। का उनमन ला तकलीफ नहीं होवत होही? थोरिक उनखर स्मरण कराओ। आप मन ला घलो लगही कि हमन ला एक नागरिक होए के नता एमे चिटको कोताही नहीं बरतना है औ न कोनो ला बरतने देना है। एक कोती हमन ला कोरोना के विरुद्ध लड़ाई ला पूरा सजगता और सतर्कता के संग लड़ना है, त दूसर कोती कठोर मेहनत ले व्यवसाय, नौकरी, पढ़ाई जिन कर्तव्य भी हम निभाथन ओमे गति लाना है, ओला घलो नवा ऊंचाई में लेगना है। संगवारी हो, कोरोना काल में हमर ग्रामीण क्षेत्र ह जम्मो देश ला दिशा दिखाए है। गांव ले स्थानीय नागरिक के, ग्राम पंचायत के अनेकों सुघर प्रयास सरलग आगू में आवत है। जम्मू में एक गांव त्रेवा ग्राम पंचायत है, उहाँ के सरपंच हैं बलबीर कौर जी। मोला बताया गइस कि बलबीर कौर जी मन अपन पंचायत में तीस बिस्तर के एक क्वारंटीन सेंटर बनवाइन। पंचायत आए जाए के रद्दा में पानी के व्यवस्था करिन। लोगन ला हाथ धोए में कोनो दिक्कत झन होवय, एकर इंतजाम करवाइन। अतकेच नहीं, ये बलबीर कौर जी खुदे अपन कंधा में स्प्रे पंप टांग के कार्यकर्ता मन संग मिलके जम्मो पंचायत में तीर तखार में सैनिटाइजेशन के काम घलो करथे। ऐसने एक औ कश्मीरी माई लोगिन सरपंच हैं, गांदरबल के चौटली वार के जैतूना बेगम। जैतूना बेगम जी मन तय करिन कि उनखर पंचायत कोरोना के विरुद्ध जंग लड़ही और कमाई के मौका घलो पैदा करही। उनमन जम्मो क्षेत्र में मुफ्त मास्क, मुफ्त राशन बाटिन, संगे संग उनमन लोगन ला फसल के बीजा और सेब के पौधा घलो देन, ताकि लोगन ला खेती में, बागवानी में दिक्कत झन आवय। संगवारी हो, कश्मीर ले एक अउ प्रेरक घटना है। यहाँ अनंतनाग में नगर पालिका अध्यक्ष हैं श्रीमान मोहम्मद इकबाल।
इनला अपन क्षेत्र म सैनिटाइजेशन बर स्प्रेयर के जरूरत रहिस। उनमन जानकारी जुटाइन, पता चलिस कि मशीन आने शहर ले लाना पड़ही अउ कीमत घलो होही छह लाख रुपया। त श्रीमान इकबाल जी मन खुदे प्रयास करके अपने आप स्प्रेयर मशीन बना डालिन और वो घलो खाली पचास हजार रुपया म। ऐसे कतको उदाहरण अउ हे। जम्मो देश म कोना कोना म ऐसे कईयों प्रेरक घटना रोज आघू म आथे। ये जम्मो मन अभिनंदन के अधिकारी हैं। चुनौती आइस, फिर लोगन मन ओतके ताकत ले ओखर सामना घलो करिन। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, सही दृष्टिकोण ले, सकारात्मक दृष्टिकोण ले हमेशा आपदा के मौका म विपत्ति ल विकास म बदले म बहुत मदद मिलथे। अभी हम कोरोना के समय घलो देखत हन कि कैसे हमर देश के युवा माई लोगन अपन प्रतिभा और कौशल के दम म कईयो नवा प्रयोग शुरू करे हैं। बिहार के कई महिला स्व सहायता समूह मधुबनी चित्रकारी वाले मास्क बनाना शुरू करे हैं और देखते देखत ये खूब प्रसिद्ध हो गए हैं। ये मधुबनी मास्क एक रकम ले अपन परंपरा के प्रचार करथे, लोगन ला स्वास्थ्य के संग रोजगारी घलो देवत हे। आप मन जानथव कि पूर्वोत्तर में बांस कतका बड़े मात्रा में होथे। अब यही बांस ले त्रिपुरा, मणिपुर, असम के कारीगर मन उच्च गुणवत्ता के पानी के बोतल और टिफिन बॉक्स बनाना शुरू करे हैं। बांस ले आप मन अगर एखर गुणवत्ता देखू त भरोसा नहीं होही कि बांस के बोतल घलो अतका सुंदर हो सकत हे और फिर ये बोतल इको फ्रेंडली घलो हे। एला जब बनाए जाथे तब बांस ल पहली नीम और दूसरा औषधि पौधा मन संग उबाले जाथे। एखर ले ओमे औषधि गुण घलो आ जाथे। नान नान स्थानीय उत्पाद ले कैसे बड़का सफलता मिलथे, एखर एक उदाहरण झारखंड ले घलो मिले हे। झारखंड के बिशुनपुर में ये दिन तीस ले ज्यादा समूह मिलके लेमन ग्रास के खेती करत हैं। लेमन ग्रास चार महीना में तैयार हो जाथे और एखर तेल बाजार में बने दाम में बिकथे। एखर आजकल मांग घलो ज्यादा है। मैं देश के दो क्षेत्र के बारे में घलो बात करना चाहत हूं। दोनों एक दूसरा ले सैकड़ों किलोमीटर दूर है और अपन अपन रकम ले भारत ला आत्मनिर्भर बनाए खातिर कुछ हट के काम करत है। एक है लद्दाख और दूसरा है कच्छ।
लेह अउ लद्दाख के नाम आघू आतेच सुंदर वादी अउ ऊंचा ऊंचा पहाड़ के दृश्य हमर आघू म आ जाथे। ताजा हवा के झकोरा महसूस होए लागथे। उहें कच्छ के उल्लेख आतेच रेगिस्तान, दूर दूर तक रेगिस्तान, कहीं पेड़ पौधा नजर नहीं आवय, ये सब्बो हमर आघू म आ जाथे। लद्दाख म एक विशेष फल होथे जेखर नाव चूली या एप्रीकाट माने खुबानी हे। ये फसल ये क्षेत्र के अर्थव्यवस्था ला बदले के क्षमता रखथे। फिर अफसोस के बात ये है, सप्लाई चेन, मौसम के मार जैसे अनेकों चुनौती ले ये जूझत रहिथे। एखर कम ले कम बर्बादी होवय, एखर बर आजकल एक नवा खोज के प्रयोग शुरू होए हे। एक दोहरा तंत्र है जेखर नाव है solar apricot dryer and space heater. ये खुबानी अउ आने फल अउ सब्जी ला जरूरत के अनुसार सुखा सकथे अउ वो घलो स्वस्थ तरीका ले। पहली जब खुबानी ला खेत के पास सुखावत रहिन त ओखर बर्बादी होवत रहिस। संगे संग धुर्रा अउ बरसा के पानी के कारण फल के गुणवत्ता घलो प्रभावित होवत रहिस। दूसर कोती आजकल कच्छ म किसान ड्रैगन फ्रूट के खेती खातिर सराहनीय प्रयास करत हें। बहुतक मनखे मन जब सुनथें त उन मन ला अचरज होथे। कच्छ अउ ड्रैगन फ्रूट, फिर उहां आज कईयों किसान ये काम म जुटे हैं। फल के गुणवत्ता अउ कम जमीन म ज्यादा उत्पाद ल लेके बने असन खोज किए जात हे। मोला बताए गेस कि ड्रैगन फ्रूट के लोकप्रियता सरलग बाढ़त जात हे। विशेषकर नाश्ता म एखर उपयोग बाढ़े हे। कच्छ के किसान मन के संकल्प हे कि देश ला ड्रैगन फ्रूट के आयात झन करना पड़े। यही तो आत्मनिर्भरता के बात है। संगवारी हो, जब हम कुछु नवा करे के सोचथन, अभिनव सोचथन, त ऐसे काम घलो संभव हो जाथे जेखर आम तौर म कोनो कल्पना नहीं करें। जैसे बिहार के कुछ युवा मन ल लेवव। पहली ये मन सामान्य नौकरी करत रहिन। एक दिन उनमन तय करिन कि वो मन मोती माने पर्ल के खेती करहीं। उनखर क्षेत्र म लोगन ल ए बारे में कुछ पता नहीं रहिस। फिर ये मन पहली जम्मो जानकारी जुटाइन, जयपुर और भुवनेश्वर जाके प्रशिक्षण लेन और अपन गांव म मोती के खेती शुरू कर देन। आज ये खुद त एखर ले बने कमाई करत हैं। इन मन मुजफ्फरपुर, बेगूसराय और पटना में आने राज्य ले लहुटे प्रवासी मजदूर मन ला घलो एखर प्रशिक्षण देना चालू करिन।
कतको लोगन खातिर एखर ले आत्मनिर्भरता के रद्दा खुल गईस। संगवारी हो, अभी कुछ दिन बाद रक्षाबंधन के पावन परब लकठावत हे। मैं ये दिन देखत हौं कि कइयों लोगन अउ संस्था ये पइत रक्षाबंधन ल आने तरीका ले मनाए के अभियान चलावत हें। कइयों लोगन एला वोकल फॉर लोकल ले घलो जोड़त हें अउ बात घलो सही हे। हमर परब, हमर समाज के, हमर घर के, तीर तखार के कोनो मनखे के व्यापार बाढ़य, ओखर परब घलो खुशहाल होवय, त परब के आनंद कुछ अउ हो जाथे। जम्मो देशवासी मन ला रक्षाबंधन के गाड़ा गाड़ा शुभकामना। संगवारी हो, सात अगस्त के विश्व हथकरघा दिवस हे। भारत के हथकरघा हमर हस्तशिल्प अपन आप म सैकड़ों बछर के गौरवमयी इतिहास समेटे हे। हम जम्मो मन के प्रयास होना चाहिए कि न सिर्फ भारतीय हथकरघा अउ हस्तशिल्प के ज्यादा ले ज्यादा उपयोग करन, भलुक एखर बारे म हमन ल ज्यादा ले ज्यादा लोगन ल बताना घलो चाही। भारत के हथकरघा अउ हस्तशिल्प अतका समृद्ध हे, एमे कतको विविधता हे। ये दुनिया जतका ज्यादा जानही, ओतके हमर स्थानीय कारीगर अउ बुनकर मन ल लाभ होही। संगवारी हो, विशेषकर मोर युवा संगवारी, हमर देश बदलत हे। कइसे बदलत हे? कतका तेजी ले बदलत हे? कइसे कइसे क्षेत्र म बदलत हे? एक सकारात्मक सोच के संग अगर नजर डालन त हम खुदे अचंभित हो जाबो। एक बखत रहिस जब खेल कूद ले आने क्षेत्र तक अधिकतर लोगन या तो बड़का शहर ले आवत रहिन या बड़का परिवार ले या फिर नामी स्कूल या कॉलेज से होवत रहिन। अब देश बदलत हे, गांव ले, नान्हे शहर ले, सामान्य परिवार ले हमर युवा मन आघू आवत हें। सफलता के नवा चोटी चूमत हें। ये लोगन संकट के बीच घलो नवा नवा सपना संजोवत आघू बढ़त हें। कुछ अइसने हमन ल अभी हाले म जेन बोर्ड परीक्षा के परिणाम आइस, ओमे घलो दिखत हे। आज मन की बात म हम कुछ अइसने प्रतिभाशाली बेटा बेटी मन ले गोठ करत हन। अइसने एक प्रतिभाशाली बेटी हैं कृतिका नांदल। कृतिका जी हरियाणा के पानीपत ले हैं। हेलो कृतिका जी, जोहार।
जोहार सर।
अतका सुघ्घर परिणाम खातिर आप मन ला गाड़ा गाड़ा बधाई।
धन्यवाद सर।
अतका दिन ले आप मन टेलीफोन लेवत लेवत घलो थक गे होहू। अतका मनखे मन के फोन आवत होही।
हव सर।
अउ जेन लोगन मन बधाई देवत हें, वो मन घलो गरब महसूस करत होही कि वो आप मन ला जानथें।
आप मन ला कैसे लागत है?
सर, बहुत अच्छा लागत हे। पालक मन ला गर्व महसूस करा के खुद ला घलो अतका गर्व होवत हे सर।
अच्छा, ये बताओ कि आपके सबले बड़े प्रेरणा कौन है?
सर, मोर दाई हे मोर सबले बड़े प्रेरणा।
वाह, अच्छा, आप मन दाई ले का सीख लेवत हव?
सर, वो मन अपन जिंदगी में अतेक तकलीफ देखे हे, तबो ले वो मन अतका साहसी और मजबूत है सर। उनला देख देख के अतका प्रेरणा मिलथे कि मैं घलो उखरे कस बनाऊं।
दाई कतका पढ़े हैं?
सर, बीए करे हे ओमन।
बीए करे हैं?
हाँ सर।
अच्छा, त दाई आप मन ल सिखोवत घलो होही?
हाँ सर, सिखाथे, दुनियादारी की हर बात बताथे।
वो मन डांटत घलो होही?
हाँ सर, डांटथे घलो।
अच्छा बेटा, आप मन आगू का करना चाहत हव?
सर, मैं मैं ह डॉक्टर बनना चाहत हूँ।
अरे वाह!
एमबीबीएस।
देखो, डॉक्टर बनना आसान काम नहीं है।
हाँ सर।
डिग्री तो पा लेहू, काहे कि आप मन बड़ तेजस्वी हो बेटा। फिर डॉक्टर के जिंदगी जेन है वो समाज खातिर समर्पित होथे।
हाँ सर।
वो मन कभू रात के चैन ले सुध घलो नहीं सकय। कभू मरीज के फोन आ जाथे, अस्पताल ले फोन आ जाथे, त दौड़ना पड़ जाथे। माने एक रकम ले 24 घंटा सातों दिन 365 दिन डॉक्टर के जिंदगी लोगन के सेवा में लगे रहिथे।
हाँ सर।
औ खतरा घलो रहिथे, काहे कि कौन जानी आजकल जिन रकम के बीमारी हे त डॉक्टर के आघू घलो बहुत बड़ संकट होथे।
हाँ सर।
अच्छा कृतिका, हरियाणा तक खेलकूद में जम्मो हिंदुस्तान खातिर प्रेरणा देवैया, प्रोत्साहन देने वाला राज्य रहे है।
हाँ सर।
त आप मन घलो कोनो खेलकूद में भाग लेथव का? कुछु खेलकूद पसंद है का आप मन ला?
सर, बास्केटबॉल खेलत रहे हूँ सर स्कूल में।
अच्छा, आप मन के ऊंचाई कतका है? ज्यादा है का ऊंचाई?
नहीं सर, पाँच दो के है।
अच्छा, त फिर तुमन ला खेल कैसे पसंद है?
सर, वो तो खाली जुनून है, खेल लेता हूँ।
अच्छा अच्छा, चलो कृतिका जी, आप मन के दाई ला मोर कोती ले प्रणाम बोलाओ। उनमन आप मन ला जिन रकम ले योग्य बनाइन, आपके जिंदगी ला बनाइन, आपके दाई ला प्रणाम औ आप मन ला गाड़ा गाड़ा बधाई, गाड़ा गाड़ा शुभकामना।
धन्यवाद सर।
आवो, अब हमन चलत हन केरला एर्नाकुलम। केरला के नौजवान ले बात करबो। हेलो।
हेलो सर, जोहार।
तब विनायक बधाई।
हौ, धन्यवाद सर।
शाबाश विनायक, शाबाश।
हौ, धन्यवाद सर।
हाउ इज द जोश?
Hi sir.
तैं कौन खेल खेलथस?
बैडमिंटन।
बैडमिंटन?
हौ।
स्कूल में आप मन ला प्रशिक्षण लेके मौका मिले है?
नहीं, हमन ला स्कूल म थोड़ा प्रशिक्षण मिले हे
हम्म हम्म।
हमर शिक्षक मन ले,
हम्म हम्म।
जेकर ले हमन ला बाहिर भाग लेके मौका मिल सके।
वाह।
स्कूल से।
कतेक राज्य म आप मन गे हव?
मैं केरल और तमिलनाडु गे हूँ।
खाली केरल अउ तमिलनाडु?
हाँ।
त आप मन दिल्ली आना चाहू?
हाँ सर, अब मैं दिल्ली विश्वविद्यालय में उच्च शिक्षा बर आवेदन करत हूँ।
वाह, त आप मन दिल्ली आवत हव?
हाँ सर।
मोला बतावव, आप मन के कोनो संदेशा वो संगवारी मन बर हे का जेन मन भविष्य म बोर्ड परीक्षा देवाही?
कठोर मेहनत और समय के सदुपयोग।
माने सही समय प्रबंधन।
हाँ सर।
विनायक, मैं आप मन के रुचि जानना चाहत हूँ।
हम्म। बैडमिंटन और ओखर बाद नौकायन।
त आप मन सोशल मीडिया म सक्रिय हव?
नहीं, स्कूल में हमन ला इलेक्ट्रॉनिक आइटम या उपकरण उपयोग के मनाही है।
तुमन भाग्यशाली हव।
हाँ सर।
विनायक, फिर एक घाव बधाई और शुभकामना।
धन्यवाद।
आवव, हम उत्तर प्रदेश चलन। उत्तर प्रदेश म अमरोहा के श्रीमान उस्मान सैफी ले गोठ करबो। हेलो उस्मान, गाड़ा गाड़ा बधाई, आप मन ला ढेरो ढेर बधाई।
धन्यवाद सर।
अच्छा उस्मान, आप मन बतावव कि आप मन जैसे चाहे रहे हो वैसने परिणाम मिलिस कि कुछ कम आइस?
नहीं, जैसन चाहे रहे वैसने मिलिस। मोर पालक मन घलो बहुत खुश है।
वाह, अच्छा, परिवार म भाई मन घलो तेजस्वी हैं कि घर में आपे मन तेजस्वी हो?
खाली मही हूँ, मोर भाई थोड़ा शरारती है।
हव हव।
फिर मोला लेके भारी खुश रहिथे।
अच्छा अच्छा, जब आप मन पढ़त रहे हो त उस्मान आपके पसंद के विषय का रहिस?
हम्म। गणित।
अरे वाह, त गणित म कैसे रुचि रहिस, कैसे होइस? का कोनो शिक्षक आप मन ला प्रेरित करिन?
जी, हमर एक विषय शिक्षक रजत सर, उन मन मोला प्रेरणा देन और ओ मन बहुत अच्छा पढ़ाथे और मोर गणित शुरू ले अच्छा रहिस और बने रुचिकर विषय घलो है।
हम्म हम्म।
जतका ज्यादा करौ ओतके ज्यादा रुचि होथे, यही पाए के ये मोर पसंद के विषय है।
हम्म हम्म। आप मन ला मालूम है एक ऑनलाइन वैदिक गणित के कक्षा चलथे?
हाँ सर।
हाँ, कभू कोशिश करे हो एखर बर?
नहीं सर, अभी नहीं करे हूँ।
आप देखव, आप मन के संगवारी मन ल लगही जइसे आप जादूगर हव, काहे कि कंप्यूटर के गति ले आप गिनती गिन सकत हव। वैदिक गणित के बहुते सरल तकनीक हे अउ आजकल ये ऑनलाइन घलो उपलब्ध हे।
हाँ सर।
आपके गणित म रुचि हे त आप बहुत अकन नवा जिनिस दे सकत हव।
हाँ सर।
अच्छा उस्मान, आप खाली बखत म का करथव?
खाली बखत में सर कुछु ना कुछु लिखत रहिथंव मैं। मोला लिखे म बहुत रुचि आथे।
अरे वाह, माने आप गणित म घलो रुचि लेथव, साहित्य म घलो रुचि लेथव।
हाँ सर।
का लिखथव? कविता लिखथव, शायरी लिखथव?
कुछु भी सामयिक विषय ले संबंधित कोनो भी विषय हो ओखर ऊपर लिखथंव।
हव हव।
नवा नवा जानकारी मिलत रहिथे, जैसे जीएसटी चलिस और हमर नोटबंदी सब्बो जिनिस।
अरे वाह, त आप कॉलेज के पढ़ाई खातिर आघू का योजना बनावत हव?
कॉलेज के पढ़ाई सर मोर जेईई मेंस के प्रथम प्रयास सफल हो गए है और अब मैं सितंबर में दूसर प्रयास में बैठूं। मोर मुख्य लक्ष्य है कि मैं पहली आईआईटी ले स्नातक डिग्री लेवं और ओखर बाद प्रशासनिक सेवा में जाऊं और एक आईएएस बनाऊं।
अरे वाह, अच्छा आप मन प्रौद्योगिकी म घलो रुचि लेथव?
हाँ सर, यही पाए के मैं आईटी विषय ले हूं, पहली घाव सबले अच्छा आईआईटी के।
अच्छा चला उस्मान, मोर कोती ले बहुत शुभकामना है। अउ आपके भाई शरारती हे त आपके बखत घलो बने जात होही अउ आपके दाई ददा ला घलो मोर कोती ले प्रणाम बोलाव। उनमन आप ला ये रकम के मौका देन, हौसला बुलंद करिन अउ ये मोला अच्छा लागिस कि आप पढ़ाई के संगे संग सामयिक विषय के अध्ययन करथव अउ लिखथव घलो। देखव, लिखे के फायदा ये होथे कि आपके विचार म पैनापन आथे। बहुत बहुत अच्छा फायदा होथे लिखे ले। त गाड़ा गाड़ा बधाई मोर कोती ले।
धन्यवाद सर।
आवव चलन फिर एकदम नीचे दक्षिण में चले जाए। तमिलनाडु नामक्कल ले बेटी कनिग्गा ले गोठ करबो अउ कनिग्गा के गोठ बहुत प्रेरणादायक हवय। कनिग्गा जी वड़क्कम।
वड़क्कम सर।
आप कैसे हव?
बने बने सर।
सबले पहली मैं आप मन ला बड़का सफलता खातिर बधाई देना चाहत हूँ।
धन्यवाद सर।
जब मैं नामक्कल सुनथौं त मोला अंजनेयर मंदिर के सुरता आथे।
हाँ सर।
अब मैं आप ले होए गोठ के घलो सुरता करहूं।
हाँ सर।
एक घांव अउ बधाई।
धन्यवाद सर।
आप मन परीक्षा खातिर कड़ा मेहनत करे हव। आप मन की तैयारी के अनुभव कैसे रहिस?
सर, हमन शुरू ले कड़ा मेहनत करेन। मैं ऐसे परिणाम के अपेक्षा नहीं करे रहेंव, फिर मैं परीक्षा बने लिखे रहेंव और अच्छा परिणाम मिलिस।
आपके का अपेक्षा रहिस?
चार सौ पचासी या चार सौ छियासी सोचे रहेंव।
अउ अब?
चार सौ नब्बे।
त आपके परिवार और शिक्षक मन के का प्रतिक्रिया रहिस?
वो मन बहुत खुश और बहुत गर्वित महसूस करत रहिन सर।
आपके पसंद के विषय का है?
गणित।
ओह, अउ आपके भविष्य के का योजना है?
मैं डॉक्टर बनहूं, संभव होही ता एएफएमसी में सर।
अउ आपके परिवार के कोनो सदस्य चिकित्सा व्यवसाय में है या कहूं अउ?
नहीं सर, मोर ददा ड्राइवर हे, फिर मोर बहिनी एमबीबीएस में पढ़त है सर।
अरे वाह, त सबले पहली मैं आपके ददा ला प्रणाम करत हूं, जेन मन आपके बहिनी अउ आप ला बने पोसत हैं। ये बड़का सेवा के काम वो मन करत हैं।
हाँ सर।
अउ ओमन जम्मो खातिर प्रेरणा है।
हाँ सर।
त मोर बधाई आप मन ला, आपके बहिनी अउ आपके ददा अउ आपके परिवार ला।
धन्यवाद सर।
संगवारी हो, ऐसने अउ कतको युवा संगवारी हैं, कठिन परिस्थिति मा घलो जिनखर हौसला के, जिनखर सफलता के कहानी हमन ला प्रेरित करथे। मोर मन रहिस कि ज्यादा ले ज्यादा युवा संगवारी मन ले बात करे के मौका मिले, फिर बखत के घलो कुछ मर्यादा होथे। मैं जम्मो युवा साथी मन ले ये आग्रह करहूं कि वो अपन कहानी, अपन जुबानी जिन देश ला प्रेरित कर सके, वो हम सब के संग खचित साझा करें। मोर मयारुक देश के रवैया हो, सात समुंदर पार भारत ले हजारों मील दुरिहा एक नानुक देश है, जेखर नाव है सूरीनाम। भारत के सूरीनाम के संग बहुत नजीक के नाता है। सौ बछर ले ज्यादा बखत पाछू भारत ले लोगन वहां गे रहिन और ओला अपन घर बना लेन। आज चौथा पांचवा पीढ़ी वहां है। आज सूरीनाम में एक चौथाई ले ज्यादा लोगन भारतीय मूल के हैं। का आप मन जानथव उहां के आम भाषा में एक सरनामी घलो भोजपुरी के एक ठन बोली है। ये सांस्कृतिक संबंध ला लेके हम भारतीय बने गर्व महसूस करथन। हाले में श्री चंद्रिका प्रसाद संतोखी सूरीनाम के नवा राष्ट्रपति बने हें। वोमन भारत के मितान हें अउ उनमन बछर 2018 म आयोजित person of Indian origin PIO संसदीय सम्मेलन म घलो हिस्सा ले रहिन। श्री चंद्रिका प्रसाद संतोखी जी मन शपथ के शुरुआत वेद मंत्र के संग करिन। वो मन संस्कृत म बोलिन। उनमन वेद के उल्लेख करिन अउ ओम शांति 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 के संग अपन शपथ पूरा करिन। अपन हाथ म वेद लेके वो मन बोलिन, मैं चंद्रिका प्रसाद संतोखी। अउ आघू उनमन शपथ म का कहिन? उनमन वेद के एक मंत्र के उच्चारण करिन। उनमन कहिन, ओम अग्ने व्रतपते व्रतम चरिष्यामि तच्छकेयम तन्मे राध्यताम इदमहम ऋतात सत्यमुपैमि। माने हे अग्नि, संकल्प के देवता, मैं एक प्रतिज्ञा करत हौं, मोला एखर खातिर शक्ति अउ सामर्थ्य प्रदान करव। मोला असत्य ले दूर रहे अउ सत्य कोति जाए के आशीषा प्रदान करव। सच म ये हम जम्मो मन बर गौरवान्वित होए वाला बात हे। मैं श्री चंद्रिका प्रसाद संतोखी ला बधाई देवत हौं अउ अपन राष्ट्र के सेवा करे खातिर 130 करोड़ भारतीय मन कोति ले वो मन ला शुभकामना देवत हौं। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, ए बखत बरखा के मौसम घलो हे। पाछूदारी घलो मैं आप मन ले कहे रहेंव कि बरसात म गंदगी अउ ओखर ले होवइया बीमारी के खतरा बाढ़ जाथे। अस्पताल म भीड़ घलो बाढ़ जाथे। इही पाय के आप साफ सफाई ऊपर ज्यादा ध्यान देवव। प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाए वाला जिनिस आयुर्वेदिक काढ़ा लेवत रहव। कोरोना संक्रमण के बखत म हम आने बीमारी ले दुरिहा रहन, हमन ल अस्पताल के चक्कर झन लगाना पड़े, एखर पूरा ख्याल रखना होही। संगवारी हो, बरखा के मौसम म देश के एक बड़े हिस्सा बाढ़ ले घलो जूझत हे। बिहार, असम जैसे राज्य के कईयों क्षेत्र म बाढ़ ह बने मुश्किल पैदा करे हे। माने एक कोति कोरोना हे त दूसर कोति एक आने चुनौती हे। ऐसे म सब्बो सरकार, एनडीआरएफ के टीम, राज्य के आपदा नियंत्रण टीम, स्वयंसेवी संस्था सब एक संगरा मिल के जुटे हैं। हर रकम के राहत अउ बचाव के काम करत हैं। ये आपदा ले प्रभावित जम्मो लोगन के संग पूरा देश खड़े हे। संगवारी हो, अवैया पारी जब हम मन की बात म मिलबो, ओखर पहिली पंद्रह अगस्त घलो अवैया हे।
ए पइत 15 अगस्त घलो आने परिस्थिति म होही। कोरोना महामारी के ये आपदा के बीच होही। मोर अपन युवा मन ले, सब्बो देशवासी मन ले अनुरोध हे कि हम स्वतंत्रता दिवस म महामारी ले आजादी के संकल्प लेवन, आत्मनिर्भर भारत के संकल्प लेवन, कुछु नवा सीखे अउ सिखाए के संकल्प लेवन, अपन कर्तव्य के पालन के संकल्प लेवन। हमर देश आज जेन ऊंचाई म हे, वो कई ऐसे महान विभूति के तपस्या के परसादे हे, जेन मन राष्ट्र निर्माण खातिर अपन जिंदगी समर्पित कर देइन। अइसने महान विभूति म एक हवंय लोकमान्य तिलक। 1 अगस्त 2020 के लोकमान्य तिलक जी के 100वां पुण्यतिथि हे। लोकमान्य तिलक जी के जिंदगी हम सब्बो मन बर बहुत बड़े प्रेरणा हे। हम जम्मो मन ला बहुत कुछ सिखोथे। अवइया बारी जब हम मिलबो, तब फेर ढेरन गोठ बात करबो, मिल के कुछु नवा सीखबो अउ जम्मो के संग साझा करबो। आप जम्मो मन अपन ख्याल रखव, अपन परिवार के ख्याल रखव अउ स्वस्थ रहो। जम्मो देशवासी मन ला अवइया सब्बो परब के गाड़ा गाड़ा शुभकामना। बहुत बहुत धन्यवाद।